बच्चों, आज हम कक्षा छठी में पन्ना नंबर 110 के ऊपर जो दोहे हैं उसमें के चार दोहे पहले ताशिका के समय हमने लिए हैं। आज हम हिंदी विषय को लेकर पन्ना नंबर 110 के ऊपर जो बचे चार दोहे हैं उन दोहों का अध्ययन करेंगे। जैसे पहला, पांचवा दोहा, उचित समय की वृष्टि से जीवित है संसार, मानी जाती है तभी वृष्टि अमृत की धार। जैसे यहाँ पर तिरुवल्लुवर जी हमें बताना चाहते हैं, सही समय पर वर्षा होने से ही संसार जीवन पाता है। देखो, बारिश के दिनों में सही सही समय पर ही वर्षा होती है, वर्षा यानी बारिश होती है तो संसार का जो जीवन चक्र है वो चलता है, जीवन का जो गाड़ा है चलता है। क्योंकि जीवन जीने के लिए इस पृथ्वी पर, धरती पर रहते रहते वक्त आदमी को जीवन जीने के लिए जो उसके आवश्यकताएं होती है, जैसे अन्न, पानी, वस्त्र, निवारा, इन चीज़ों को पूरा करने के लिए समय पर सही वर्षा हो तो ही जीवन चल पाता है, वरना पशु पक्षी इंसान का जीना दुश्वार हो जाता है। यही बात तिरुवल्लुवर जी बताना चाहते हैं। उसी वर्षा को अमृत के समान माना गया है, जो समय पर होकर अन्न को उपजाने में सहायक होती है। यदि समय पर वर्षा न हो तो अन्न उपजा नहीं पाते हम। इसीलिए तिरुवल्लुवर जी कहते हैं, अमृत के समान माना गया है किसे? वर्षा को। वर्षा यदि समय पर होती है तो अन्न उपजाने में सहायक होती है। तिरुवल्लुवर जी मानते हैं कि सही समय पर दी गई सहायता ही जीवनदायिनी होती है। उसी प्रकार किसी भी व्यक्ति को, किसी भी छात्र को सही समय पर हम अच्छा मार्गदर्शन करते हैं, उसे ज्ञान देते हैं, जीवन में किसी व्यक्ति को मदद करते हैं, तो वही सही सहायता उस व्यक्ति को, उस याचक को जीवनदायिनी की समान होती है। इसीलिए तिरुवल्लुवर जी अपने दोहों में कहते हैं, उचित समय की वृष्टि से जीवित है संसार। वृष्टि यानी बारिश, जीवन संसार यानी इस धरती पर रहने वाले व्यक्ति, लोग, पशु, प्राणी। वृष्टि यानी बारिश, वृष्टि यानी पानी को अमृत की धार बताया गया है। उचित समय की वृष्टि से जीवित है संसार, मानी जाती है तभी वृष्टि अमृत की धार। आगे की <coughs> पंक्तियां, हमने अनुसंधान से जितने पाए तत्व, उनमें कोई सत्य सम पाता नहीं महत्व। देखो, कई जीवन में खोजों को, अनुसंधान रूपी संशोधों को, रिसर्च को हमने देखा है। बहुत सी खोजें की गई है और उस सबका एक ही निष्कर्ष निकला कि सत्य के समान श्रेष्ठ कोई नहीं है। जीवन में हम कई बार संशोधन खोज करते हैं, छानबीन करते हैं, लेकिन उसके बाद ये हमें पता चलता है कि आखिर में सत्य के समान कोई भी जीवन का तत्व नहीं है। सत्य ही एक जीत है, सत्य ही अहिंसा परमो धर्म है, सत्य ही मानव का तत्व है। हमने अनुसंधान, अनुसंधान यानी खोज करना, शोध करना। हमने अनुसंधान से जितने पाए तत्व, तत्व यानी जीवन का नियम, उनमें कोई सत्य समान नहीं है और इस तत्वों में सत्य के समान कोई भी तत्व हमारे लिए मायने नहीं रखता और इतना महत्वपूर्ण है भी नहीं। बहुत सी खोजें की गई और सबका एक ही निष्कर्ष निकला कि सत्य के समान श्रेष्ठ कुछ भी नहीं है। खोज में पाए गए सभी तत्वों में महत्वपूर्ण सत्य ही है। इसलिए हमने अनुसंधान से जितने पाए तत्व, उनमें कोई सत्य सम पाता नहीं महत्व। आगे संकलित जो दोहे है उसका भी अध्ययन हम करेंगे। दोहा नंबर सात, विद्या धन उद्यम बिना कहो जो पावे कौन, बिना डुलाए ना मिले जो पंखा की पौन। देखो, बिना बिना, बिना परिश्रम से हमें विद्या भी नहीं मिलती। जैसे हाथ को हिलाते बिना पवन, पवन यानी हवा नहीं मिलती, उसी प्रकार बिना परिश्रम के विद्या नहीं मिलती। इस दोहे में परिश्रम के महत्व को एक सुंदर उदाहरण द्वारा यहाँ पे बताया गया है, समझाया गया है। जिस प्रकार बिना मेहनत के अर्थात बिना हाथ हिलाए हाथ के पंखे से हवा नहीं मिलती है। धूपकाली के दिनों में हम ये जानते हैं, देखो, बिना पंखे के हाथ हिलाए बिना हवा नहीं मिलती, बिजली चलाए बिना पंखा नहीं चलता। बिल्कुल उसी प्रकार जीवन में भी परिश्रम के बिना विद्या नहीं मिलती। विद्या रूपी धन भी बिना परिश्रम के प्राप्त नहीं होता। इसलिए छात्रों को हमेशा परिश्रम करना चाहिए, मेहनत करना चाहिए। विद्या हासिल करने के लिए मेहनत करनी चाहिए, पढ़ाई करनी चाहिए और अपने माँ बाप का सपना पूरा करना चाहिए। जीवन में लक्ष्य को हासिल करने के लिए मेहनत ही ज़रूरी है, तभी हमारा जीवन सार्थक बन सकता है, वरना हम जीवन में सफल नहीं हो सकते। इसीलिए विद्या धन उद्यम बिना कहो जो पावे कौन। विद्या धन के बिना किसी का जीवन सफल नहीं होता और बिना हाथ डुलाए पंखा हिलता नहीं, पवन यानी हवा नहीं मिलती। बिना डुलाए ना मिले जो पंखा की पवन, हाथ हिलाए बिना हवा भी नहीं मिलती। इसलिए जीवन में हमें परिश्रम, मेहनत करना है और अपने जीवन को उजागर करना है, सफल करना है, माँ बाप का सपना पूरा करना है। इसीलिए विद्याधन उद्यम बिना कहो जो पावे कौन, बिना डुलाए ना मिले जो पंखा की पौन। आखिरी दोहा आठवां, करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान। करत करत अभ्यास के जड़मती होती सुजान। रसरी आवत जात से शील पर परत निशान। बार बार अभ्यास करने से मूर्ख व्यक्ति भी ज्ञानी बन सकता है। जैसे कुएं की जगत पर रस्सी के रगड़ जाने से ईंट और पत्थर पर भी सख्त चीज पर भी निशान पड़ जाते हैं, उसी प्रकार अतः अभ्यास से द्वारा हम जड़मती यानी बुद्धिहीन व्यक्ति भी बुद्धि पा सकता है, ज्ञानी बन सकता है। अतः अभ्यास द्वारा ज्ञान प्राप्त करने का प्रयास करना चाहिए। इसलिए छात्रों को हमेशा जड़मती नहीं रहना चाहिए, उसे सृजान होना चाहिए। सृजान यानी ज्ञानी, जानकार होना चाहिए। जड़मती यानी मूर्ख, अड़ानी व्यक्ति, अज्ञानी व्यक्ति। इसीलिए संकलित दोहों के माध्यम से हमें लेखक बताना चाहते हैं, करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान, रसरी आवत जात ते सील पर परत निशान। सील यानी शिला, पत्थर, ईंट। बार बार अभ्यास करने से मूर्ख व्यक्ति भी ज्ञानी बन जाता है। जैसे कुएं पर रस्सी के घिसने से ईंट और पत्थर जैसी सख्त चीज पर भी निशान पड़ जाते हैं। इसीलिए जीवन में अभ्यास द्वारा हम ज्ञान प्राप्त करने कर सकते हैं, करने का प्रयास कर सकते हैं। यही बात यहाँ पर इन महान विद्वानों ने, कबीर, तुलसीदास, तिरुवल्लुवर जी ने अपने दोहों के माध्यम से बताया गया है। इस तरह से आज हमने पन्ना नंबर 110 पर जो दोहे थे, एक से लेकर आठ तक, इन दोहों का अध्ययन किया। आप लोग इन दोहों को अच्छी तरह से लिख के इसका स्पष्टीकरण लिखकर व्हाट्सएप के जरिए सेंड कीजिए। यही आपके लिए होमवर्क है। यहाँ पर रुकते हैं हम। धन्यवाद।